नमस्कार, आप देख रहे हैं almighty judicial academy का वीडियो लेक्चर और आज का जो हमारा सेगमेंट है, जो हमारा सब्जेक्ट है, वो है EMI, जो कि आप loan जब लेते हैं, जब आपको भरना पड़ता है, उसको बोलते हैं EMI. और EMI का जो full form है वो है equated monthly installment, जिसे hindi भाषा में, सरल भाषा में बोलते हैं मासिक किश्तें। यानी किसी भी loan को चुकाने या सामान को ख़रीदने के बाद, जैसे आपने कोई मोबाइल लिया या कंप्यूटर लिया या टीवी लिया, एलईडी लिया, जो आजकल किश्तों में ले लेते हैं, अगर जैसे कोई सामान ख़रीद लिया और उसके बाद जो किश्तें चुकानी होती हैं उसे बोलते हैं EMI. loan है वो आजकल आम आदमी की ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा बन चुका है। कार ख़रीदने के लिए, घर बनाने के लिए, बच्चों की पढ़ाई के लिए, यहाँ तक कि घूमने के लिए भी आजकल loan लिया जाता है। कोई सिंगापुर जा रहा है, किसी को अपना यूरोप का टूर करना है, किसी को स्विट्ज़रलैंड जाना है, तो इसके लिए भी loan लेते हैं लोग आजकल। ये जो loan है उसके बाद इसकी EMI भरनी पड़ती है, जो जिसे मासिक मासिक किश्तें बोलते हैं, विद इंटरेस्ट। EMI को प्रभावित करने वाले तीन प्रमुख फैक्टर। पहला, loan अमाउंट। यह वह राशि है जो आपने उधार ली है बैंक से, जो कि आपका प्राथमिक फैक्टर है, जो कि आपकी EMI तय करता है। loan की रकम जितनी अधिक होगी, EMI भी आपकी उतनी ही ज़्यादा होगी। दूसरा है इंटरेस्ट रेट। आपके loan पर इंटरेस्ट रेट EMI को प्रभावित करने वाला एक अन्य फैक्टर है। EMI सीधे ब्याज दर के लिए अनुपातिक है। ऋणदाता आपकी आय, पुनर्भुगतान क्षमता, क्रेडिट कार्ड आदि जैसे कई फैक्टर्स के आधार पर आपको ब्याज की गणना करते हैं। यहाँ तीसरा फैक्टर है टेन्योर। यह है EMI का तीसरा फैक्टर है जो कि EMI को प्रभावित करता है। आमतौर पर लंबे कार्यकाल का मतलब है कम EMI लेकिन ज़्यादा ब्याज। अब आते हैं, क्या कार्यकाल के दौरान EMI बदल सकती है? तो सामान्य परिस्थितियों में ऐसा नहीं होता है। हालांकि कुछ परिस्थितियों में ऐसा हो सकता है कि आपकी EMI बदल जाए। फर्स्ट, फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट। यदि आप फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट को चुनते हैं तो बाज़ार की गतिशीलता के आधार पर इंटरेस्ट रेट बढ़ता घटता रहता है। जब भी इंटरेस्ट रेट घटेगा तो आपका भी ब्याज दर घट जाएंगी, जब बढ़ेगा तो आपकी ब्याज दर बढ़ जाएगी। सेकंड है loan प्रीपेमेंट। यदि आप loan अमाउंट का एक निश्चित पार्ट भुगतान कर देते हैं एक साथ, तब आपकी EMI बदल जाती है। तीसरा होता है प्रोग्रेसिव EMI. कुछ ऋणदाता गतिशील EMI ka bhugtan करते हैं, विशेष रूप से दीर्घकालिक जो लंबे समय के लिए loan लेते हैं ना, वो लोग ऐसा करते हैं। शुरू में EMI के रूप में एक निश्चित राशि का भुगतान करते हैं। इससे आप अपने ऋण को तेज़ी से चुका सकते हैं। Thank you so much, have a nice day.